हेलो गाइस वेल्कम बैक सुवाथ का टूटोरियल होने जा रहा है हमारा एसलो ग्रेट को कैसे कलर करते हैं सो सबसे पहले मैं यह तीन क्लिप्स को यूज करूँगा और आपको बताऊंगा कैसे कलर ग्रेडिंग करते हैं हम यूज करने जा रहे हैं गयज आज बेसिक रेक्शन और कलर विल्स यह दोनों तो चलिए करते हैं शुरू सबसे पहले हम ग्राफ का हेल्प लेंगे इसमें हम लिमेट्रिक स्कोप के यूज करूँगा मैं अपना प्रेड आरजीवी ग्राफ तो इसको आप यहां से भी निक करांगा इसकी स्किन के तो उसको अजिस्ट करने के लिए एक्पोजर पर जाएंगे एक्स्पोजर कौम करूंगा around 50 आप देख सकते हो simply around को मैं ने घर advice करूंगा अपना Contrast तुछ मैंने यहां तक भड़ा दिया है अपना पूरा कॉन्ट्रास्ट को कर दिया है अब मैं जाओंगा कलर विल्ट﹌ पे जाओंगा और यहां अड़ देखुंगा पहले तो कोई color mismatch तो नहीं कर रहा color को equal करूँंगा यहां सारे कलर औलमोस्ट इक्वली बैच्ट है अगर नहोते जैसे मेरा हलका सा रैड हमारा हलका सा उपर है तो इसको मैं नीचे करूँगा शेड़ोस में जाकर क्योंकि बार्टम में शेड़ोस होती है तो Shadows को मैं Red की तरफ करूँगा Red के Opposite तो आप देख सकते हूं मेरा Red Color नीचे को हो चुका है अब मैं करूँगा Simply अब Highlights को यहां के ऊपर को करूँगा तो मेरी Highlights बढ़ गए अब मैं इसी तरीके से Shadows को नीचे को करूँगा इतनी सी हलका सा 0-10 के बीच में और अब मैं मिट्सून को थोड़ा सा बढ़ाओंगा अपनी निट्रून को बढ़ाओंगा और इसके बाद मैं जाओंगा फिर से basic correction में और इसमें मैं correct करूँगा whites and black तो whites को हमें 100 के जस्ट नीचे रखना है और blacks को हमें 0 के ऊपर रखना है तो आप देशकते हो मेरे 0 के अभी पहुंचा नहीं है पूरा और मैं यहां से और नहीं कर सकता हूँ इसके लिए मैं फिर से back जाओंगा color wheels पे और मैं shadows को यहां से stretch कर दूँगा थोड़ा सा इसके बाद अब हमें simple basic reaction में जाकर अपनी saturation को बढ़ाना है तो मैं यहां अपनी saturation को कर दूँगा 150 तो आप already दे सकते होगा इस अगर मैं before and after करकर बता रहा हूँ आपको तो कितना changes आ महां से हम करेंगे लट को browse तो मैं यूज कर रहा हूं अपना लट humans का 38 और आप देख सकते हैं कि अभी change कितना आगए इदर से मैं थोड़ी सी adjustment करूंगा इसकी इसकी vibrerance को मैं थोड़ा बढ़ा दूँगा और इसकी saturation को मैं थोड़ा सा कम कर दूँगा और आप देख सकते ह है अब काईस कि विफोर एंड आफ्टर यह है विफोर एंड यह है आफ्टर यह सिंपल तरीके से आप अपनी एस लोग फूटेज को कर सकते हो कितने changes आगी similarly अबर मैं आपको बताऊंगा इस clip को करके असान तरीके से यह दोनों clips आपको सब डाउनलोड करने के लिए दे द लोग के अंदर काफी गयब है तो इस पर हम similarly work करेंगे पहले हम जाएंगे basics पे वहाँ पर जाके हम अपना exposure को setup करेंगे इस बार exposure को मैं थोड़ा सा नीचे लिए आउंगा around 40-50 हलका सा इसका exposure already down है सो मैं ज्यादा change नहीं करूंगा इसके बाद मैं contrast पर जाऊंगा और यहां यहां blue थोड़ा सा उपर है तो इसको मैं नीचे ले आउंगा यह शैडो का एरिया है तो इसको लाने के लिए मुझे अगर कुछ भीगड़ जाए तो आप center click double click सकते हो और आपको reset हो जाएगा तो अब मैं जाओंगा blue को नीचे लेकर आउंगा हलका सा इदर को move करूंगा हलका सा blue नीचे आ गया और red को आप देख सकते हो यहां थोड़ा नीचे है तो इसको मैं उपर करूंगा उपर वाला हिस्सा होता है हमारा highlights का तो इसको मैंने उपर करा तो हमारा red थोड़ा सा उपर आ गया है अब मैं सिंपली इस पर highlights पर जाओंगा इसको raise कर दूंगा पू इदर से blacks को कम करना है और फिर लास्ट में हमें saturation को बढ़ा देना है तो अब आप देख सकते हो guys before and after कितना फरक पड़ चुका है हमारी color grading में इसके बाद हम simply एक लुक देने के लिए इसको हम कोई भी creative सा लट लगा देंगे तो उसके लिए मैं creative में जाओंगा और browse करूंग और इस वर मैं आपको अपना यूज़ करूंगा लट पैकेज में से जैसे इसको thriller का लट यूज़ करूंगा मैं और आप देखोगे कि इतनी changes आ चुकी है तो आप देख सकते हो guys कि एक जैसे movie type Hollywood movie type look आ चुकी है अगर आप इसको intensity को कम करना चाहो तो आप इसको कम भी कर सकत हो जैसे कि यह थोड़ा ज्यादा लग रहा है तो मैं इसको around 50 कर दूंगा और अब देख सकते हो before and after और यह तो मारा हो गया है लट हमने लगा दिया है suppose करो अब हमें अपना लट सेव करने हैं ताकि हम simply इसको उपर लगाए और यह वीडियो को हमें basic corrections बगारा ना करनी पड हो गए और फिर यहां से इसके ऊपर मेक शुरे इसके ऊपर हमारा selection हो इसके बाद हम यहां add वाला sign करेंगे look और आप देख सकते हो कि हमारी यह look save हो गई है इसको मैं rename दे दूंगा lab lab look और अब simply हम इस वीडियो पर जाएंगे और drag and drop कर देंगे तो आप देख सकते हो कितने अच्छे तरीके से हमारी before and after automatically color grade हो चुकी है तो कैसे यह है power of premiere pro color grading की log footage को कैसे color grade करते हैं ऐसे वीडियो को देखने के लिए subscribe करें और like share comment करें और आगली series में मैं आपको और color grading के details में बताऊंगा वीडियो देखने के लिए शुक्रिया